गर से बाइक पर ले गए अदमरा कर खेत में फैंका परिजनों ने बताया अभरन कल हुई लड़ाई को लेकर आज कुछ यूवकों ने एक यूवक को बाइक पर जवर्दस्ती बैठा कर खेतों में ले जाकर अदमरा कर फैंक दिया पुलिस ने पीडित यूवक को कसवे से सर कारी अस्पताल में इलाज के लिए भरती कराया है मामला है हमिरपुर जनपत के मोदहा कस्वे के महला कुमरोडा का जहां पर कल शराब पी कर उटपात मचाने को मना करने पर एक यूवक को तीम यूवकों ने पीड दिया था उसके बाद कोतवाली शिकायत करने जाते समय भ करीब आदा दर्जन लोगों ने उसे जबरदस्ती घर से अपनी बाइक पर बैठा लिया और पिप्रोंदा के निकट खेतों में अद्मरा कर फेंक दिया किसानों के सायोग से अफरत यूवक को नेशनल हाईवे पर स्थित मंकराव लाया गया जहां से कोतवाली पुलिस दीडित को थाने लेकर आ गई सबसे बड़ी बात यह है कि गंभी रूप से घायर युवक को कोटवाली पुलिस अस्पताल न ले जाकर कोटवाली लाई जिसे करीब एक घंटे बाद सरकारी अस्पताल पहुचाया गया इस बीच युवक की मौद भी हो सकती थी हाला कि परिजनों ने असलहे की नोख पर अफरन बताया है जबकि कोटवाली पुलिस ने मारपीट की घंटना बताते हुए अफरन की घंटना से इंकार किया यह जो अफरत था जी यह आपको कौन है चाचा है क्या मामला हुए था यह साम के वो बाबू जग्जी का लड़का गाली दे रहा था साम को तो आके मारपीट करने लगा समझाया उसको फिर इसके बाब रपोर्ट कर दी हम रपोर्ट करने जा रहा थे तो यह लड़के बुला के भीजी घस्ते में चेक के मारा साम को तो बाब से फिर थाने गए सब लोग थाने चले गए चाचा भर घर में था तो इसने लड़कों को फोन करके बुलाया चैसाथ लड़के आए कट्ता लगा के ले गए उसको पगड़के कहां ले गए यह पाटनपुर वाले रोड में ले गए थे वहां हमाँ खेतों में पुली पुर्वा के बता रहे हैं जांते नहीं हां जानते नहीं हैं हुआ हमारे चाचा वह लड़के घर से उठाके ले गए कैने फोकी पीजू को रही है कि फोट रहा है दो लड़कों को गुलाया प्रोट करने नहीं तो पूले परlais लागासि नसमिक ह्हzd प्रेप पाटनपुर वाले रोड में ले गए थे कैसे मिला ये कैसे जानकारे पड़ा तब मकरावाले इनका हार पड़ता थे वह उठाके लेके आये थे तलाब की किनारे मंदिर मकराव में महां रखा थे फिर फोन किया उन्होंने हम पुलिस गयी अपलों पहुच गया थे तृचा के नहीं जी ळी पुलिस को तो डिस्के आप लोग ने दीटी हां मीने दीटी दूधी हो हां ने लैड या इस्था बढ़ा यह फोलिस पहले थाने लें गई थी के वहीं मोकर पोंच गए ठीव आईने का वीकम ने गंते बाद आये